भगवान श्री कृष्ण ने एक अमृत अष्टकम, 8 अमृत सूत्र दिए, इसलिए उनको बोलते हैं अमृताष्टकम। तो ये भक्तों के लिए बहुत कल्याणकारी Sandesh है, जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो जो मुझे प्यार करते हैं वे भक्त अलग तरह के, लेकिन जिन्हें मैं प्यार करता हूं वो अलग तरह के भक्त हैं। तो भगवान जिन्हें पसंद करें वो कैसे होंगे? तो ऐसा नहीं बताया गया कि इतने घंटे घड़ियाल बजाएं, इतने बार मंदिर में जाएं, ऐसा ऐसा करें। ये कहा कि भक्ति करने के कारण जिनके जीवन में ये प्रभाव दिखाई देता हो, जो भी आपने भगवान की आराधना की, धर्म में चले, भक्ति में चले, कर्म किया, सेवा की, पाठ किया, सब कुछ किया, उससे आपकी जिंदगी में क्या परिवर्तन आया, क्या प्रभाव आया? यदि ये प्रभाव दिखाई देता हो जो वो बता रहे हैं, तो कहते हैं कि फिर वो मेरे प्रिय हैं, मतलब फिर वो लोग हैं वे जिन्हें मैं प्यार करता हूं। तो अब उनकी पहचान सुनिए कि सारी भक्ति, सारा पाठ पूजा करने के बाद आपकी जिंदगी में क्या दिखाई देना चाहिए। तो सबसे पहले तो उन्होंने कहा अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च, बैर से रहित प्रेम से भरपूर। जो लोग दुनिया में प्रेम के देवदूत बनकर, प्यार के फरिश्ते बनकर अपने रोम रोम से प्रेम को प्रकट करते हैं, ऐसे लोग कृष्ण कहते हैं मेरे प्रिय हैं। और जो ईर्ष्या द्वेष से, बदले से, दुर्भावना से जल रहे हैं कि वो कुछ भी करते हों लेकिन वो मेरे प्यारे नहीं हैं। तो प्रेम चाहिए। विनोबा भावे को एक व्यक्ति मिले जब वो भूदान यात्रा में पूरे देश का भ्रमण कर रहे थे, तो एक व्यक्ति मिले जिनको उन्होंने देखा तेल का कनस्तर मंदिर में रख रहे हैं। पूछा ये दिया जो आप तेल लेके आए हैं किस लिए? बोले दिए के लिए। दिया किस लिए? बोले हनुमान जी के आगे जलाना चाहता हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि एक आदमी से मैंने उसकी जमीन कब्जा की थी और लोअर कोर्ट में मैं जीत भी गया, अब उसने वो हायर कोर्ट में चला गया है। तो मैंने हनुमान जी को कह दिया अब की बार 4 कनस्तर लेके आऊंगा और दिए इतने जलाऊंगा कि रोज दिवाली होगी, बस जिता दो। तो विनोबा भावे ने कहा कि तुम अपनी इस जिंदगी में भी और परलोक वाली जिंदगी में भी अंधेरा ही अंधेरा करने लग रहे हो, क्योंकि जमीन का टुकड़ा गरीब से छीनकर जो तुम अपने पास लाना चाहते हो और देवी देवताओं की शक्ति का भी दुरुपयोग करना चाहते हो, तो तुम्हारी जिंदगी में कभी भी उजाला नहीं रह पाएगा। भले ही दिया जलाओ ना जलाओ, लेकिन अंदर प्रेम का दिया जलाओ तो ही कल्याण होगा, और कोई मार्ग नहीं है। लोग तो भगवान को भी अपनी लड़ाई में शामिल करते हैं कि फलाने व्यक्ति को उजाड़ देना भगवान, बस रहने नहीं देना चाहिए, तेरा भक्त उस पर संकट आया, उजाड़ किसी को, सामने वाले को। और भगवान क्या करे, अगर वो भी प्रार्थना कर रहा हो तो दोनों को उजाड़े। सब लोग एक दूसरे के लिए नरक मांग रहे होते हैं कि मुझे स्वर्ग दे ना दे पर दूसरे को नरक दे। वो भी नरक मांगे तो पूरी दुनिया नरक से ही भर जाएगी। इसलिए कहा गया है कि वो मेरा प्यारा है जो बैर नहीं पालता, क्षमा जानता है, प्रेम से भरा हुआ। अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च। कृष्ण कहते हैं तुमने कितना ज्ञान पाया, तुम कितने बड़े हुए, तुम्हारी भक्ति कितनी कैसी है वो बात अलग है, लेकिन ये अंतर आना ही चाहिए तुम्हारे अंदर कि तुम प्रेम वाले, मित्रता वाले बन जाओ, अपना सको किसी को और किसी के बन जाओ। कोई तुम्हारा हो जाए, तुम किसी के हो जाओ। दुनिया गलत हो सकती है, गलत विश्वासघाती दुनिया है, लेकिन फिर भी अगर ये संसार चल रहा है तो प्रेम वाले लोगों के कारण चल रहा है, भले लोगों के कारण चल रहा है। अगर दुनिया में सारे बुरे ही बुरे हो जाएं तो सब खत्म हो जाएगा।
इसलिए अपनी जिंदगी में प्रत्येक क्षण प्रेम से भरपूर रहना, मैत्री भाव, सखा भाव रखना। कृष्ण ये कहते हैं सिर्फ मनुष्य मात्र या अपनी भाषा बोलने वाले या अपने जिले के या अपने डिस्ट्रिक्ट से लेके प्रदेश वाले लोगों के साथ नहीं, सर्वभूतानाम प्राणी मात्र के प्रति जिनके अंदर प्रेम की भावना हो, सर्वमंगल की कामना जो करते हो। समझ लीजिए इस धरती पर बसने वाले समस्त मानव के लिए जिनके मन में कल्याण की कामना है, ऐसे लोगों को कृष्ण कहते हैं वो मेरे प्यारे हैं, मैं उनको प्यार करता हूं। और आगे फिर कहते हैं करुणा एव च, दुखी को देखकर, पीड़ित को देखकर जिनके अंदर करुणा दया आती है। अगली बात उन्होंने कहा निर्ममो निरंकार, आसक्ति रहित बने व्यक्ति, पदार्थों की आसक्ति से ऊपर उठ करके जिए। मतलब यह कि संसार की अटैचमेंट इतनी नहीं बना लो कि आपके प्राण जो हैं वो वस्तु में बस जाएं। वस्तुएं इतनी प्यारी नहीं हो जानी चाहिए कि वस्तु हाथ से चली जाए तो तुम्हें लगे प्राण ही निकल गए। कहते हैं ममता संसार की नहीं, पदार्थों की नहीं, संसार से ऊपर उठकर जियो, लेकिन फर्ज अपने जरूर पूरे करो। और कृष्ण आगे फिर एक शब्द और कहते हैं निरहंकार, लेकिन अकड़ नहीं रखिए। अकड़ है तो पकड़ जाएगी, पकड़ छूट जाएगी, खुद से भी, रिश्तों से भी, भगवान से भी, और अकड़ के कारण प्रसन्नता से भी पकड़ छूट जाएगी। तो अकड़ जो है काम कितना खराब करती है, अकड़ से पकड़ छूटती है, अकड़ सबको छुड़ा देती है। इसलिए अच्छा है नम्र होकर, सरल होकर जिंदगी जिए, सुख दुख बर्दाश्त कर लेना, कड़वाहट पी लेना, लेकिन कड़वाहट उगलना नहीं, अपने रिश्तों को संभाल कर चलना। अच्छा व्यक्ति होता है जो अपने घर को बांध कर रखता है। और रिश्ते निभते तब हैं जब आदमी के पास बर्दाश्त होती है, और अगर बर्दाश्त नहीं है तो रिश्ता निभने वाला नहीं है। जो अपनी बेटियों को पालते हुए कहते हैं ना कि अगर कोई कड़वा बोले तो बैग तैयार करके तुरंत आ जाना, बाकी हम निपट लेंगे अपने आप। तो एक बार अगर ऐसा सिखा दोगे आप तो एडजस्टमेंट होगी नहीं, 1-2 साल तक तो आपको नम्र होकर शांति से मेल मिलाना ही चाहिए। नहीं मिलाओगे, कहते ना बड़े जिनके घर में सलाह दें और मिलाकर रखें, जो बड़ों की सलाह मानते हैं तो उन्हें कोर्ट कचहरी में नहीं जाना पड़ता, और जो बड़ों को कर दे इग्नोर तो फिर काले कोट वालों के चक्कर में आना पड़ेगा, रोज कोर्ट कचहरी। तो इसलिए अच्छा है सिर पर बड़ों की छाया रखो, अपने अहंकार को गलाइए, बर्दाश्त करना सीख जाइए, आपके रिश्ते निभ जाएंगे। अगर बर्दाश्त नहीं करोगे तो रिश्ते निभने वाले नहीं है। ये सूत्र है, क्योंकि सबके पास संपूर्णता नहीं है, कोई ना कोई कमी तो हर आदमी की जिंदगी में है। किसी की कोई चीज पसंद आई, किसी की कोई पसंद आई, और कौन सी चीज ऐसी होती है जो आपको पसंद नहीं आती, कुछ बातें आपकी दूसरों को पसंद नहीं आती। तो तुम मुझे निभा लो, मैं तुम्हें निभा लूं, जब ये भावना आएगी तो रिश्ता निभ जाएगा। और जब आप निभाने वाले बनोगे नहीं तो फिर ये ध्यान रखिए रिश्ते टिकेंगे नहीं। इसलिए अच्छा अपने गुस्से पर काबू पाइए, अपनी जबान को कंट्रोल में रखिए, मोटी चमड़ी करके चलिए, भगवान के आगे अपने आंसू प्रकट करो, बाकी दुनिया के आगे रोने से कुछ होने वाला नहीं है। इसी से काम चलेगा। मन को शांत करके और शुक्र मनाना सीखो भगवान का।